दुनिया में असंभव नाम की कोई चीज नहीं है। हम वो सब कुछ कर सकते हैं जो हम सोच सकते हैं और हम वो सब सोच सकते हैं जो आज तक हमने कभी सोचा नहीं है। इसलिए अगर आपके पास कुछ सपने हैं, सोच सकते हो, तो सितंबर महीने में शानदार सोचो और ये सोच ही आपके लिए सफलता का Guru Mantra बन जाएगी। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूं Suresh Shrimali और आप देख रहे हैं कुंभ राशि सितंबर राशिफल। आज के इस विशेष कार्यक्रम में सबसे पहले हम बात करेंगे ग्रह कौन कौन से बदल रहे हैं अपनी पोजीशन को, उसके बाद आपको किन डेट्स पे बहुत ज्यादा अलर्ट रहना चाहिए और उसके बाद कुछ ऐसी डेट्स जो शुभ राजयोगों भरी है। फिर हम बात करेंगे इस महीने आपका Business और वेल्थ का हाल कैसा रहेगा, उसके बाद Job और Profession, September Good Indication की बात करेंगे, Family लाइफ, लव लाइफ और रिलेशनशिप की बात करेंगे, Student और लर्नर्स की बात करने के बाद सेहत और ट्रैवल प्लान की बात करेंगे। अंत में कुंभ राशि को यादगार और शानदार बनाने वाला विशेष उपाय। शुरुआत ग्रहों के परिवर्तन से। 5 सितंबर को मंगल कन्या में और शुक्र तुला राशि में जाएंगे। 14 सितंबर को गुरु मकर राशि में रहेंगे। 16 सितंबर से गुरु, माफ करिएगा, सूर्य नीचारोही हो जाएंगे कन्या राशि में। 22 सितंबर से बुध तुला राशि में रहेंगे। प्रिय साथियों, अब बात करते हैं आपको कब अलर्ट रहना चाहिए। प्रिय साथियों, जब भी कुंभ राशि से चंद्रमा, जो कि मन और मस्तिष्क के स्वामी हैं, वो जब चौथे, आठवें और बारहवें जाते हैं तो वो समय बहुत निराशावादी होता है। काम नहीं बनते हैं, सेहत खराब हो जाती है, टेंशन, डिप्रेशन बढ़ जाता है, कुछ ऐसी परेशानी जो आपने कभी सोची नहीं वैसी भी आ जाती है। इन डेट्स को आप नोट करें ताकि आप उन दिनों में जब ऐसा हो तो आप कूल रहकर उन दिनों को गुजार सके। 8 और 9 सितंबर को आठवें, 16, 17, 18 सितंबर को बारहवें और 26 और 27 सितंबर को चौथे रहेंगे। अब मैं कुछ ऐसे राजयोगों के डेट्स दे रहा हूं जो कि आपके इन दुख भरे पलों को कम कर देंगे और सुख को बढ़ा देंगे और आप स्पेशली शुभ और मांगलिक कार्य कर सकते हैं। 8 और 9 सितंबर को चंद्र मंगल का महालक्ष्मी योग, 16 से लेकर 22 सितंबर तक सूर्य बुध का बुध आदित्य योग, 16, 17, 18 सितंबर को चंद्रमा गुरु का गजकेसरी योग, 22 सितंबर से मंथ एंड तक शुक्र बुध का लक्ष्मी नारायण योग रहेगा। प्रिय साथियों, इस महीने कुछ ऐसे त्योहार आ रहे हैं, व्रत पर्व आ रहे हैं जो इसको शानदार और यादगार बना सकते हैं। 10 सितंबर से गणेश उत्सव मनाएंगे, गणेश चतुर्थी से अगले 10 दिन गणेश चतुर्दशी तक। 11 सितंबर मातृ पितृ और ऋषि ऋण से मुक्त होने का ऋषि पंचमी का पर्व मनाना है। 14 सितंबर राधा अष्टमी है, 19 सितंबर अनंत चतुर्दशी है और 20 सितंबर को श्राद्ध पक्ष प्रारंभ हो जाएंगे। प्रिय साथियों, आइए शुरुआत करते हैं Business & Wealth से।
छह और सात तारीख को चंद्रमा का एकादश यानी इनकम हाउस से नवम पंचम राजयोग बन रहा है। नए इनकम सोर्सेज जनरेट करने का टाइम है। अगर आप होटल, मोटेल और किसी प्रकार का फूड एंड बेवरेजेस का, प्रिंटिंग का, फैशन का, गारमेंट का, लग्जरी आइटम का बिजनेस कर रहे हैं तो आपको प्रॉफिट ज्यादा मिलेगा। नए लोगों को भर्ती करिए, नया कुछ ऐसा हो जाएगा जो साइड की इनकम को आपको जनरेट कर सकता है। कुछ ऐसे इन्वेस्टमेंट हो जाएंगे जिसमें जोखिम तो होगी लेकिन बड़ा लाभ मिल सकता है। अगर आप इन्वेस्टिंग बिजनेस का काम करते हैं जिसमें फाइनेंशियल कंसल्टेंट या सर्विस प्रोवाइडर हैं तो आपका न्यू स्टार्टअप का प्लान पूरा हो सकता है, सफलतापूर्वक इन्वेस्टमेंट होंगे। अगर आप छोटे बिजनेस करते हैं, कल कारखाने चलाते हैं और मैन्युफैक्चरिंग का काम करते हैं तो आपको बहुत ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि मशीन की प्रॉब्लम, टेक्नोलॉजी की प्रॉब्लम, लेबर की प्रॉब्लम, स्किल्ड लेबर की प्रॉब्लम आ सकती है। कंपनी में फंडिंग मिल जाए, कहीं से लोन मिल जाए, कहीं से पैसा बोरो करके अपनी पूंजी को बढ़ाकर आगे बढ़ सकें, इसके लिए आपको चौदह, पंद्रह, तेईस और चौबीस तारीख को बात करनी चाहिए, प्लान करना चाहिए, अप्लाई करना चाहिए। अब बात करते हैं बिजनेस एसेट्स की। देखिए, कई बार हम सोचते हैं एक दुकान है, दूसरी ले लें, दूसरी फैक्ट्री ले लें, दूसरा ऑफिस ले लें, कोई अलग यूनिट डाल दें, दूसरे शहर में डाल दें, तो इसके लिए आपको मार्केट में एक रिसर्च वर्क पूरा करके अपनी वैल्यू पहचान के, अपनी स्ट्रेंथ और अपने वीकनेस को पहचान कर आगे बढ़ सकते हैं। बिजनेस में आपके द्वारा अपनाई गई न्यू टेक्नोलॉजी और इनोवेटिव आइडियाज, उस वक्त तो लगेगा कि होगा या नहीं होगा, लेकिन नई ऊर्जा के साथ आप आगे बढ़ेंगे तो ये काम जरूर होगा। अब बात करते हैं Job और Profession की। अनएम्प्लॉयड पर्सन्स के लिए Job के नए आयाम खुलेंगे, लेकिन आप स्किल डेवलपमेंट पर जरूर ध्यान दें। आपकी सॉफ्ट स्किल, बात करने का अंदाज, ड्रेसिंग सेंस, एनर्जी लेवल आपको प्रमोशन, सैलरी हाइक और बढ़िया जगह पर ओहदा मिल सकता है। चार, पांच और इक्कीस, बाईस सितंबर को चंद्रमा का टेंथ हाउस जो कि कर्म का होता है, वहां से नवम पंचम राजयोग बना रहे हैं, जिससे आपके लिए प्रोफेशन और आगे बढ़ने की नई चाबी तैयार करवा पाएगा और नए संपर्क बनेंगे। और हो सकता है पुराने बॉस, पुराने कलीग आपको वापस बुला ले या फिर आपको पार्ट टाइम जॉब मिल जाए, घर पर बैठकर काम मिल जाए, फ्रीलांसर्स और सर्विस प्रोवाइडर आप बन जाएं, इसके चांसेस ज्यादा हैं। आप अपने वर्क प्लेस को प्रोफेशनल वर्क प्लेस में तब्दील करिए। अपने घर की बातों को अपने ऑफिस में इन्वॉल्व मत करिए, हेल्दी एनवायरनमेंट बनाइए और हो सके तो टीम लीडर बन जाए। बड़ी कंपनी जैसे महारत्न या सेमी गवर्नमेंट कंपनी से ऑफर आपको प्राप्त हो सकते हैं। प्रिय साथियों, अब बात करते हैं सितंबर Good Indication की। जब भी आप सुबह घर से निकलें तो कोई आपके सामने पानी या दूध का भरा हुआ बर्तन लेकर आ जाए तो समझे कि आज आपका काम बनने वाला है। बात करते हैं Family लाइफ, लव लाइफ और रिलेशनशिप की।
आपकी फैमिली लाइफ और लव पार्टनर के साथ जिंदगी उम्मीद से बेहतर रहेगी, बॉन्डिंग मजबूत रहेगी, घूमने फिरने का मौका मिलेगा, परिवार में शांति और एकता के लिए बहुत कुछ काम कर पाएंगे। फैमिली लाइफ अच्छी होने के साथ आपको मेंटल पीस मिलेगा, जिससे आप प्रोफेशनली भी अच्छा काम कर पाएंगे। एक दूसरे को समझिए, पति पत्नी को, और प्रोफेशनल काम भी दोनों मिलकर साथ कर सकते हैं। 16 और 17 तारीख को चंद्रमा का सेवंथ हाउस, जो कि पति पत्नी का है, वहां से षडाष्टक दोष करेंगे, जिससे दोनों में से किसी एक की तबीयत खराब होना, बैठे बैठे मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाना, किसी बात का बतंगड़ बन जाना, ऐसी तकलीफ हो सकती है। लेकिन आप शांत स्वभाव के रहें, परेशानी हल हो जाएगी। कुछ समय के लिए आपको अपने पार्टनर से दूर भी रहना पड़ सकता है, ट्रांसफर हो जाए, कुछ ऐसी चीज हो जाए, बच्चों की वजह से हो जाए, तो आपके रिलेशनशिप इस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप प्यार से इस बारे में सोच सकते हैं। अगर आप एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर, दो बॉयफ्रेंड, दो गर्लफ्रेंड, किसी को धोखा दे रहे, कोई आपको दे रहे, ये उजागर हो जाएगा, तो आपको इसमें बहुत ज्यादा सावधान रहना चाहिए। अगर आप घर पर अपने रिलेशन के बारे में बताना चाहते हैं तो महीने की 23-24 तारीख को बात करें, सफलता मिलेगी। अब बात करते हैं स्टूडेंट और लर्नर्स की। कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करे स्टूडेंट को अपने एग्जाम के लिए अब इंतजार करना पड़ेगा, लेकिन आप अपनी तैयारी निरंतर रखें। 12, 13 और 18 तारीख को चंद्रमा का पंचम भाव से, जो कि पढ़ाई का घर है, वहां नवम पंचम राजयोग बन रहे हैं, जिससे स्कूल एजुकेशन वाले ऑनलाइन गेम्स में आप ज्यादा इन्वॉल्व रहेंगे, जिससे आपकी पढ़ाई डिस्टर्ब हो जाएगी, इससे बचिए। हायर एजुकेशन वाले स्टूडेंट समय पर अपना प्रोजेक्ट कंप्लीट कर ले, इसके लिए समय रहते हर काम में डेडलाइन तय करिए। आपकी गवर्नमेंट की तरफ से स्कॉलरशिप मिल सकती है, आप अपने फॉर्म को जरूर भरिए 10, 11, 20 और 22 तारीख को, बहुत शुभ रहेगा। अगर आप पढ़ाई के साथ कोई जॉब करना चाहते हैं, जॉब के साथ पढ़ाई करना चाहते हैं, तो ये समय अच्छा है। स्टूडेंट कोडिंग, पब्लिक स्पीकिंग, अपनी स्किल डेवलपमेंट पर बहुत ज़्यादा ध्यान दीजिए और अपनी पर्सनैलिटी को और शानदार बनाइए। इसके लिए योग, प्राणायाम, जिम और एक्सरसाइज की जा सकती है। हेल्थ जब आपकी अच्छी रहेगी तभी आप आगे के जीवन को बेटर कर पाएंगे। तो अब बात करते हैं हेल्थ और ट्रैवल की। हेल्थ के हिसाब से सितंबर माह उतार चढ़ाव भरा रहेगा, जिससे हर वक्त आपको एक अंदेशा रहेगा, अज्ञात भय रहेगा, कहीं मैं बीमार ना हो जाऊं, पुरानी बीमारी वापस आ सकती है, ऑपरेशन तक की नौबत आ सकती है। इस महीने आपको 4 बार ट्रैवल करने का मौका मिलेगा, जिसमें पर्सनल या प्रोफेशनल लाइफ शामिल है। आप अपनी लाइफ स्टाइल में योग, मेडिटेशन, स्पोर्ट्स एक्टिविटीज को शामिल करें, स्ट्रेस लेवल कम होगा। 12, 13, 21 और 22 तारीख को छठे भाव, जो कि रोग का है, नवम पंचम राजयोग बन रहे हैं, जिससे माइंड सेट को पॉजिटिव रखेंगे और नेगेटिव एनवायरनमेंट और लोगों से दूर रहने की पूरी प्लानिंग कर लीजिए, मजा आ जाएगा। ट्रैवल आपके माइंड को नेगेटिव थॉट्स को कम करेगा। आप कुछ समय के लिए इंटरनेशनल ट्रैवल भी कर सकते हैं, लेकिन बहुत ज्यादा लंबी दूरी की यात्राओं को टाल देना चाहिए और कोशिश करना चाहिए कि जो अपॉर्चुनिटीज मिली है उसको आप ऑनलाइन ही पूरा कर लें। प्रिय साथियों, अब बात करते हैं उपाय की।
चार सितंबर को बच बारस है। गाय को चने की दाल से बनी हुई कोई भी वस्तु उस दिन खिलानी चाहिए। दस सितंबर गणेश चतुर्थी से अगले दस दिनों तक, चतुर्दशी तक गणेश जी को मोदक और गुड़ रोटी का भोग लगाएं और ओम गंग मुक्त ये फट मंत्र का जाप ग्यारह मिनट तक करिए। ग्यारह सितंबर ऋषि पंचमी है। इस दिन आप मातृ पितृ और ऋषि ऋण से मुक्त हो सकते हैं। वैसे तो इस दिन किसी नदी या तालाब में, सरोवर में स्नान करना शुभ रहता है, पर ऐसा संभव नहीं हो तो अपने नहाने के जल में थोड़ी गंगा जल की बूंदें डालकर नहा लीजिए। और इसके बाद आपको पितरेश्वरों को पानी पिलाना है, इसे हम तर्पण कहते हैं। इसके लिए आप एक पीतल की पारात या भगोना ले लीजिए, उसमें पानी, कच्चे तिल थोड़े से और थोड़ा दूध डाल देना चाहिए और साथ में एक खाली पात्र भी रखना चाहिए। उसके बाद एक मित्र प्राणी के लिए तीन बार अंजलि भर के आपको जल छोड़ना है और उसके लिए आपको अपने अंगूठे और तर्जनी अंगुली के बीच में डाब, दर्भ, कुशाब कहते हैं, वो एक एक तरह से धागे, वो तिनका होता है झाड़ू का, उस तरीके का होता है, उसे ले लीजिए और जिसमें पानी भरा है उसमें अपने दोनों हाथों में पानी भर के अपने राइट हैंड के अंगूठे और फर्स्ट फिंगर से पानी को दूसरे खाली पात्र में छोड़ दीजिए। एक व्यक्ति के लिए जो मृत है, जिनकी मृत्यु हो चुकी है, पितृ हैं, उनके लिए तीन बार ऐसे तर्पण करना चाहिए और इस दिन बिना नमक के एक समय भोजन करना चाहिए। अब इसका उदाहरण समझ लीजिए कि मैं अपने पिताजी के लिए करना चाहता हूं तो मैं क्या बोलूंगा। मैं पहले हाथ में पानी लूंगा, फिर कहूंगा कि मेरे पिताश्री पंडित राधा कृष्ण श्रीमाली जी, मौदगिल गोत्र, त्रिप्यंताम, ये तीन बार करके इनके लिए करूंगा। तीन बार माता जी के लिए, तीन बार दादाजी के लिए, दादी के लिए, तीन पीढ़ी के अगर आपको आशीर्वाद मिल जाए तो क्या कहना है। इसके लिए सबकी लिस्ट बना लीजिए, मजा आ जाएगा। चौदह सितंबर राधा अष्टमी पर पारिवारिक खुशहाली के लिए ओम राधा वल्लभाय नमः मंत्र का आपको ग्यारह मिनट तक जाप करना चाहिए। उन्नीस सितंबर अनंत चतुर्दशी व्रत है। अगर आप चाहते हैं कि आपको संतान सुख और संतान से सुख मिले, संतान किसी गलत रास्ते पर ना जाए, उनके कदम कभी भी लड़खड़ाए नहीं, तो आप उस दिन एकाक्षी नारियल लेकर उस पर रौली से तिलक लगाकर भगवान विष्णु जी को अर्पित करें। पूजा पूरी होने को जब हो जाए तो आप कोशिश करें कि ड्यूरिंग पूजा विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ भी जरूर करें और उसके बाद बच्चे के हाथ से मंदिर में इस न, इसे दान करवा दें कुछ दक्षिणा के साथ। बीस सितंबर श्राद्ध पक्ष प्रारंभ हो रहे। श्रद्धा से किया जाने वाला कर्म श्राद्ध कहलाता है। एक कांसे का बर्तन उसे ले लीजिए और काले कपड़े में बांधकर अपने घर या प्रतिष्ठान में पूर्व की दिशा में उसे रख दें। जब श्राद्ध समाप्त हो जाए तो उस बर्तन को ब्राह्मण देवता को दक्षिणा के साथ डोनेट कर दीजिए। प्रिय साथियों, ये था जर्नलाइज फोरकास्ट। लेकिन अगर आप अपनी पर्सनल या प्रोफेशनल लाइफ को लेकर तकलीफ में हैं तो मैं करूंगा उसका समाधान। इसके लिए आप मुझसे टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अपॉइंटमेंट के द्वारा जानकारी ले सकते हैं। दिए गए नंबर पर संपर्क करके दीपा जी, कुलदीप जी और शिव जी से आप अपना अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।